जय हिंद, कैसे हैं आप लोग? आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार Result Guru में। सबसे पहले मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि SSC 2022 और 2023 में जो वैकेंसी का डिफरेंस है और जो रिजल्ट आया SSC 2000 ssc cgl 2022 का, उसके अनुसार हम कुछ अभी आपके सामने कुछ डेटा पेश करने वाले हैं और वो आंकड़े थोड़े चौंकाने वाले। तो थोड़ा सा अगर अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिएगा, अगर आप कमजोर दिल वाले हैं तो थोड़ा सा एक गिलास पानी जरूर पी लीजिएगा। ध्यान से सुनिएगा क्या कहने वाला हूँ। अगर बात करें SSC CGL 2022 में तो हमें बताया गया था पहले कि सैंतीस हजार कुछ वैकेंसी है, लेकिन बाद में रिवाइज होकर उसको फाइनल कर दिया गया कि छत्तीस हजार एक वैकेंसी है। वैसे मैंने यहाँ पे छत्तीस हजार लिखा है। और इस इस वैकेंसी को पीछा करते हुए जो बच्चों ने फॉर्म भरा था वो चौंतीस हजार, सॉरी, चौंतीस लाख अस्सी हजार बच्चों ने फॉर्म को फिल कर दिया था। यानी कह सकते हैं लगभग पैंतीस लाख बच्चों ने फॉर्म भरा है। एग्जैक्ट डेटा बता रहा हूँ, चौंतीस लाख अस्सी हजार अप्रोक्सीमेट जो ऐसी होगा, इसके थोड़ा सा आगे पीछे जो भी रहे। 2023 की बात करें तो 2023 में पचहत्तर सौ वैकेंसी हमें मिली है। पहले मिली थी छत्तीस हजार वैकेंसी एग्जैक्ट, अभी टेंटेटिव है पचहत्तर सौ, आगे पीछे हो सकता है इसमें उस वैकेंसी को हो सकता है बढ़ाया भी जाए और घटाया भी जाए, कुछ भी हो सकता है। लेकिन हमें जो अभी जो रॉ आइडिया मिला है वो पचहत्तर सौ का मिला है। ऐसा नहीं कि पचहत्तर सौ अगर वैकेंसी अभी आई है तो कुछ दिनों के बाद इसे रिवाइज करके रिवाइज करके इसे पचास हजार कर देगा, ऐसा तो नहीं होगा। तीस हजार कर देगा, ऐसा तो नहीं होगा। इसी के आगे पीछे रहेगा, या तो आठ हजार कर दे, नौ हजार कर दे, या तो पैंसठ सौ कर दे, छह हजार कर दे, जो भी करे। अब इस फॉर्म को पीछा करने वाले जो बच्चे पहुंचे वो चौबीस लाख चौहत्तर हजार बच्चों ने फॉर्म भरा। यानी पहले हमारे पास वैकेंसी थी छत्तीस हजार, फॉर्म भरा गया था छत्तीस, चौंतीस लाख अस्सी हजार। अभी हमारे पास वैकेंसी है पचहत्तर सौ और फॉर्म भरा गया चौबीस लाख चौहत्तर हजार। सबसे खास बात आपको लग रहा होगा कि सर वैकेंसी घटी है तो फॉर्म भरने वालों की संख्या भी घटी है, लेकिन आपने चौंकाने वाले, चौंकाने वाले आंकड़ों को हो सके अभी ध्यान से देखा नहीं है, थोड़ा ध्यान से देखिए। अगर मैं गौर से बताऊं आपको तो आपको एक बात पता चलेगी कि जो हमारी वैकेंसी पिछले साल की थी वो इस साल की वैकेंसी से अड़तालीस गुना थी, और जो फॉर्म भरा गया था पिछले साल इस साल के मुकाबले डेढ़ गुना, ध्यान से सुनिएगा, 1.5 टाइम्स ज्यादा था। यानी कि यार जो हमारी वैकेंसी कम हुई मगर जो भरने वाले की संख्या थी वो डेढ़ गुना ज्यादा थी, और जो हमारी वैकेंसी थी वो अड़तालीस गुना ज्यादा थी। कोई डिफरेंस क्रिएट ज्यादा नहीं हुआ है मेरे भाई। अगर आप इतने पे भी नहीं समझ रहे हैं तो आपको हम ऐसा समझाते हैं कि पिछले वर्ष 2022 वाली वैकेंसी में हर एक संतानवे में से एक बालक का चयन हो रहा था, और इस वर्ष हर एक 330 में से एक बालकों का चयन होगा। यानी पिछले वर्ष जो थी वो टक्कर जो है पिछले वर्ष के मुकाबले इस वर्ष की टक्कर तीन गुना ज्यादा टफ हो जाएगी। पहली बात। दूसरी बात, कल के चौंकाने वाले आंकड़ों को ध्यान से सुनिएगा। 390 नंबर के एग्जाम में Cut Off इन्होंने कहां तक पहुंचा दिया, थोड़ा ध्यान से देखिए। आइए थोड़ा देखते हैं कि आखिर सीन क्या है। अगर मैं ध्यान दूं तो सबसे कम टैक्स असिस्टेंट जो है, टैक्स असिस्टेंट के लिए मैं अगर ध्यान से देखूं तो जनरल वालों को 309 नंबर लाना पड़ा और हमारे ईडब्ल्यूएस वालों को 304 नंबर लाना पड़ा, ओबी, ओबीसी वालों को 305 लाना पड़ा। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा अब ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में अंतर ही क्या रह गया है। अब एक झूठ मूठ का चोचला बना के कोई फायदा नहीं है। अब राजनीति पे राजनीति हो रही है और हम लोग झूठ मूठ का पिसते जा रहे हैं। इसमें सच्चाई कह रहा हूं, जो भी बालक हो इसमें पिस रहा है। आपको लग रहा होगा कि हमें रिजर्व मिल रहा है, हमें अच्छा लग रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, कोई रिजर्व वाली बात नहीं है, सारी बेकार बातें होने वाली है। आज आपको जो फ्री लग रहा है ना, कल आपको वो बहुत महंगा पड़ने वाला है। देखिए ध्यान से, 309, 304, 305 आपका ओबीसी का Cut Off है। अगर आप ध्यान से देखें तो दो सौ तिरासी नंबर आपका जो होगा एससी का, 270 नंबर आपका एसटी का और हमारे सॉरी एससी एसटी का, और उसके बाद जो हमारा नंबर आता है, एक सेकंड, जो लिस्टिंग की गई है उसको मैं देख लूं एक बार। हाँ जी, उसके बाद नंबर हमारा आता है ईएसडब्ल्यू का। ईएसडब्ल्यू का जो हमारा Cut Off है वो 225 चला गया है। अगर मैं आगे बढ़ूं अगर मैं आगे बढ़ूं तो ईडब्ल्यूएस के बाद हमारा जो है कैटेगरी जो है वो कैटेगरी जो है वो एचएच है, और उसके बाद कैटेगरी वीएच है, फिर ओएच है, और फिर पीडब्ल्यूडी और P sorry P PWD OTH. अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो जो आपका Cut Off है देख सकते हो कि 309 से लेके ये एक सौ छियानवे तक निपट गया पूरा का पूरा। ये जो एग्जाम हुआ है वो 390 मार्क्स के एग्जाम में, जिसमें मैंने डबल ए ओ और जेएसओ वाला पोस्ट अभी नहीं दिखाया, उसमें जो वो 590 के 590 के मेरिट में चला जाता है, लेकिन मैं अभी 390 के मेरिट में बात कर रहा हूं। अच्छा एक बात बताइए कि पिछले बार जो Cut Off गया 309, अगर मैं बात करूं जो बच्चा जनरल कैंडिडेट का है, जनरल जनरल कैटेगरी का है, वो इस बार 309 नंबर 309 या 309 से ज्यादा लाके तो फिर भी पार हो गया, क्योंकि हर एक संतानवे में से एक बच्चे चुने जा रहे थे। इस बार 330 में से एक बच्चा चुना जाएगा, तो क्या आपको लगता है 309 ही रहने वाला Cut Off? अगर क्वेश्चन का लेवल इसी टाइप का पूछा गया जिस बार पिछले बार पूछा गया था, तो मान लीजिए कि जो आपका Cut Off है वो बहुत ज्यादा, बहुत ही ज्यादा हाई चला जाएगा। तो इस बार क्या करना पड़ेगा? अगर सच्चाई यही है कि SSC इन सब आंकड़ों पर जरूर देख रहा होगा, और SSC इन आंकड़ों को देखते हुए मुझे ऐसा लगता है कि इस बार का पेपर थोड़ा टफ आना चाहिए, थोड़ा नहीं बहुत टफ आना चाहिए, क्योंकि अगर टफ नहीं आएगा तो Cut Off बहुत ज्यादा हाई चला जाएगा। और अगर पेपर ऐसे नॉर्मलाइज होकर जैसे जैसे पेपर आ रहा था वैसे आएगा तो भाई सब Cut Off जो है वो बहुत ज्यादा आगे चला जाएगा। Cut Off आगे जाने का मतलब मैं आपसे ये कह सकता हूं कि 340 और 350 तो आम हो जाएगा जनरल वालों के लिए, और यहाँ पे ईडब्ल्यूएस और ओबीसी वालों के लिए तो भाई सब बहुत ईजी है, उनको तो मतलब 330 के नीचे को देखने को थूकने को नहीं मिलेगा। फिर उसी प्रकार से आप इन सारे नंबर्स को बढ़ाते चले जाइए। तो सोचिए जितना भी टारगेट अभी आपका है ना, ये सब जानते हो कहां भाग जाएगा, 300 चला जाएगा, ये भी 300 चला जाएगा, 310 ये 300 चला जाएगा, ये आपका 290 के करीब पहुंच जाएगा, ये ये सब 280 के करीब पहुंच जाएगा, ये ये आपका आप, आप मान के चलो कि मतलब नंबर जो आपके वो इंक्रीज करते चला जाएंगे, बढ़ते चला जाएंगे, ऐसा होता चला जाएगा। तो एक बात आपको ये समझना है कि इस बार या तो पेपर टफ आएगा, और अगर पेपर टफ ना आया तो क्या हो जाएगा, तो आपका Cut Off हाई चला जाएगा। देखो Cut Off बार बार हाई नहीं करा सकता है, Cut Off ज्यादा हाई चला जाएगा तो लोग उस पर थूकने लगेंगे, बोलने लगेंगे वैसे भी बहुत सारा पोस्ट खाली है, पता नहीं SSC इतनी कम वैकेंसी क्यों निकाला, या हो सकता है कि आपको सरप्राइज कर दे, अचानक से वैकेंसी बढ़ा दे। देखते हैं, बात करेंगे उस पर। लेकिन सबसे खास बात मैं आपसे एक छोटी सी चीज कहने वाला हूं, थोड़ा ध्यान से सुनने की कोशिश करिएगा जो भी मैं कुछ लिखने वाला हूं। देखिए यहाँ पे जो गेम हो सकता है ना, वो जीएस में हो सकता है, कंप्यूटर कंप्यूटर में हो सकता है, क्योंकि अगर छांटने का माध्यम है तो कोई जीएस भी फिर भी नहीं, जीएस को मैं फिर भी थोड़ी देर के लिए नजरअंदाज कर दूं, क्योंकि भाई जीएस का जो मेरिट लिस्ट बनाने में चांस होगा, यानी इसका नंबर जो है वो जरूर दिखाना पड़ेगा उन लोगों को कि भाई इसमें कितना नंबर लाया वो शो करना पड़ेगा ही पड़ेगा। तो भाई साहब एक कंप्यूटर का एक ऐसा दायरा होगा जिसमें बच्चों को क्या कराएगा कि कंप्यूटर में कुछ ऐसे क्वेश्चन सेट किए जाए कि भाई साहब बच्चों से ना बने और उसका Cut Off इस लेवल पे जाकर सेट कर दिया जाए ताकि मतलब केवल पचहत्तर सौ बच्चों को वो इन करा ले तो काम बन सकता है, क्योंकि कंप्यूटर एक नया कैटेगरी भी ऐड किया है और ये भाई क्वालिफाइंग नेचर का भी है। तो मेरे को ये लग रहा है कि इस बार कंप्यूटर में गेम खेला जा सकता है और कंप्यूटर के साथ इधर से मैं खोपचे में मान सकता हूं कि जीएस में भी, जीके जीएस में भी गेम खेला जा सकता है मेंस में, क्योंकि पीटी तो क्वालिफाई कर ही दिया है। तो इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा और आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी अपने वीडियो अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करिएगा, क्योंकि यार ये वीडियो जो है ना वो सारे बच्चों तक पहुंचना चाहिए और थोड़ा सा अवेयरनेस और फैलना चाहिए कि भाई साहब आप इतनी कम वैकेंसी भी मत दिया करो, ये इतने वीडियो को शेयर करें कि ssc तक पहुंचे और उनको भी पता चले कि भाई साहब कितना ज्यादा Cut Off हाई करेगा। अब 390 नंबर के पेपर में आप क्या 380 मार्क्स में बच्चा को पास करवाइएगा, ये कोई मजाक उजाक करवा रहे हैं क्या? तो इसलिए थोड़ा सा इन सब चीजों को ध्यान दीजिए। वैसे तो आपने बहुत गलती की, आप 10 दिन पहले बता रहे हैं कि हम सिलेबस चेंज कर देंगे, ये कोई मतलब है? शादी के दिन, शादी के एक महीने, अगर आपकी शादी, समझ सपोज कि मेरी शादी होने वाली हो और शादी के दो दिन पहले हमको ये पता चले कि लड़की चेंज कर दिया गया, ये सिलेबस चेंज कर दिया गया, सिलेबस चेंज मान लो लड़की चेंज कर दिया गया, हम ब्याह करेंगे, बोले वक्त ऐसे कैसे होगा, ये पॉसिबिलिटी नहीं है। एग्जैक्टली। तो आप ऐसे कैसे चेंज कर सकते हैं? जो बच्चा दिन रात मेहनत किया जा रहा है, जीके जीएसएस का वास्ता नहीं, अचानक से उसे बैठा के आपने एग्जाम ले लिया, कंप्यूटर पूछ दिया, अरे भाई ये क्या है, अचानक से सरप्राइज पे सरप्राइज, सरप्राइज पे सरप्राइज, इतना सरप्राइज तो हमारा जिंदगी में नहीं दिया हो, इतना सरप्राइज तो किसी की गर्लफ्रेंड ना उसको दी होगी जितना सरप्राइज ssc ने दे दिया। व्हाटएवर जो भी हो, इस वीडियो को इतना शेयर करेगा कि आग लग जाए। आज के लिए thank you very much. आपका ये भाई आपके लिए हमेशा खड़ा रहेगा आपके साथ। Thank you very much. आप सभी स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, अपने घर पर और खूब पढ़ाई करते रहें। Thank you.